असलाम उलेकूम बच्चो बच्चो आज हम अम्मी चिमाया इस पार्ट के आखरी हिस्से को पढ़कर समझेंगे अम्मी ने जनाचा तोंडा कड़े पाहिले शनबर तिला त्याजागी सलमा दिसली अम्मी ने जनाचा की चेहरे की तरफ देखा तो उसे एक पल के लिए ऐसा लगा जैसे के सलमा हो जना जरा थाम मनून सलमा ची आई घराद गेली उसने जना से कहा के जना बिटा थोड़ी देर रुको और ये बोलकर वो अंदर गई सलमा चा दूसरा गणवेश गेऊन आली वो मनाली जना हा चिकलाने भर लेला गणवेश बदल हा सलमा चा दूसरा गणवेश आहे हा तू घाल और अंदर से अंदर जाकर सलमा का दूसरा यूनिफॉर्म लेकर आई और कहा के बेटा ये जो है कीचड से लटपत यूनिफॉर्म इसे उतार दो और ये जो है दूसरा वाला यूनिफॉर्म इसे पहन लो तिने जनाला गणवेज घालायला दिला और उसने जो है तो जना को वो युनिफॉर्म पहनने के लिए दिया तिला प्यायला पाणी दिले और उसे पीने के लिए पाणी दिया सल्मा वजना दोगी शालेद गेलिया और सल्मा वजना जो है ये दोनों मिलकर स्कूल गई स्कूल की छुटी होने के बाद दोनों घर आई तो जना ने उसकी अम्मी से कहा कि अम्मी आपने सल्मा का युनिफॉर्म मुझे पहनने के लिए दिया इसलिए मैं आज दिन भर स्कूल में बैट सकी अम्मी माजा गणवेश दिया उदया शाले ते तन्ना सल्मा जा गणवेश दून घेऊन ये ते उसने अम्मी से कहा कि मेरा गणवेश दो मैं कल स्कूल आते वक्त सल्मा का युनिफॉर्म धोकर लेकर वापस आऊंगी अम्मी घरात गेली धून वालून घडी घालून ठेवलेला जना चा गणवेश अम्मी ने आनला वह जना चा हाता दिला अम्मी जो घर में गई और उन्होंने दोकर सुखा कर उसका युनिफॉर्म रखा हुआ था वो लाकर जना के हात में दिया जना